गाइज हम कोई भी कार ले, हमारे दिमाग में एक इनफैक्ट दो सवाल ज़रूर आते हैं कि भाई इस कार की Resale Value क्या होगी एंड दूसरी चीज़ कि भाई ये कार माइलेज कितना देगी। ये दोनों चीज़ें प्रायोरिटी पे होती हैं, चाहे आप कितना ही सेफ्टी की बात कर लो, चाहे कितनी भी बात कर लो, लेकिन आपके घर वाले या आपका दिमाग आपको एक ना एक बार इन दोनों चीज़ों की तरफ प्रायोरिटी देने पर मजबूर कर देगा। एंड गाइज इस video में हम बात करने वाले हैं कि भाई tata tiago जो कि मैं ऑन कर रहा हूँ एक डेढ़ साल से, इसकी Resale Value क्या है, एक्चुअल में डाउन है, एंड डाउन है तो कितनी डाउन है और अच्छी है तो कितनी अच्छी है। क्या tata tiago आपको जाते जाते आपकी कार की अच्छी वैल्यू दे करके जाएगी? क्योंकि बोलने को तो कार्स की लाइफ 10 या 15 साल रहती है, लेकिन कई लोग उससे मतलब पेट भर जाता है उनका भाई 5-6 साल में मुश्किल से। एंड भाई मैं तो ऐसा हूँ कि भाई ये कार जो है अपना बेचने वेचने का कोई प्लान नहीं है, 10-15 साल बेहतरीन यूज़ करेंगे, मस्त चलती है, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। लेकिन tata की Resale Value के बारे में मैं अब बात करने वाला हूँ। तो Resale Value होती क्या है कि आपने कार ली और आपने बेची, सो आपने जितने की कार ली थी उसमें से मतलब आपको कितना अमाउंट एट लास्ट ये कार दे करके जा रही है, वो चीज़ होती है उस गाड़ी की resale value. And resale value के बारे में कुछ मिथ हैं, जैसे कि भाई uh, कोई कंपनी है, for example Maruti Suzuki, resale value के मामले में काफ़ी ज़्यादा आगे, एंड Resale Value कभी भी उस कंपनी की नहीं रहेगी, पर्टिकुलर कार की रहेगी, due to the demand and supply. सीधा सीधा सा रूल चलता है कि मार्केट में अगर किसी चीज़ की डिमांड ज़्यादा है तो वह उसकी वैल्यू बढ़ जाएगी, अगर उसकी डिमांड कम है तो उसकी वैल्यू घट जाएगी। सो गाइज मारुति सुजुकी के सेल्स फिगर को अगर आप देखेंगे last year and this year, तो आपको ग्रेजुअल इंक्रीज ही देखने को मिलेगा। एंड tata के सेल्स फिगर को आप देखेंगे तो लास्ट ईयर जहां पर हज़ार दो हज़ार गाड़ी TIAGO महीने में सेल होती थी, आज की डेट में आराम से आठ नौ हज़ार गाड़ी महीने में सेल हो जाती, लेकिन उतनी सेल नहीं हो पाती जितनी मारुति सुजुकी की होती है। अब पर्सनली मैं अपना एक्सपीरियंस बताऊं तो मैं tata tiago नहीं लेने से पहले भाई सेकंड हैंड गाड़ी ख़रीदने का सोच रहा था। तो उस समय मेरा एक्सपीरियंस ऐसा रहा कि जो गाड़ी मुझे पाँच साढ़े पाँच लाख रुपए में नहीं मिल रही है, सेम गाड़ी मुझे तीन साढ़े तीन चार लाख रुपए, साढ़े तीन से तीन लाख अस्सी हज़ार के बीच में आराम से मिल रही थी। ज़्यादा नहीं, 2 साल चली हुई थी कोई गाड़ी, कोई गाड़ी ढाई से तीन साल मैक्सिमम, 3 साल वाली गाड़ी शायद मैंने नहीं देखी थी। एंड गाइज़ ये चीज़ मतलब कि resale value एक ऐसी चीज़ है कि कभी भी बिल्कुल कांस्टेंट नहीं रहती कि कोई गाड़ी जैसे आज इसकी resale value पाँच लाख में ख़रीदने के बाद आपको तीन से चार लाख रुपए दे करके जाएगी। तो हो सकता है कि आपको दो साल बाद इसकी सेल्स गिर जाए एंड ये आपको गाड़ी दो लाख में भी ना बिके। एंड हो सकता है कि आपको पाँच लाख की गाड़ी साढ़े चार लाख रुपए देकर भी चले जाए, ऐसा बहुत कम होगा। लेकिन हाँ हो जाता है भाई कई बार अगर गाड़ी में ज़्यादा वो मेंटेनेंस नहीं है, डिमांड मतलब गाड़ी की ज़्यादा है तो ऐसा भी हो जाता है। सो, मैं ये कहना चाह रहा हूँ कुल मिला के कि tata की कार की अगर मैं बात करूँ तो एक्चुअल resale value इसकी अगर आप पाँच लाख रुपए में ख़रीदते हो तो दो साल तीन साल के बाद आपको ये गाड़ी तीन साढ़े तीन लाख रुपए में आराम से बिक जाएगी। उतनी डाउन नहीं है जितनी कि पुरानी मेंटालिटी के हिसाब से लोग बाग बताते हैं due to the Indica and ये जो भी गाड़ियाँ थी उनके पार्ट्स वगैरह ज़्यादा ख़राब होते थे, मेंटेनेंस ज़्यादा मांगती थी। एंड कहीं कहीं तो इमेज ऐसी बन गई है कि tata जो है केवल टैक्सी बनाता है। ये TIAGO ख़रीदने से पहले मैंने बहुत अच्छी तरीके से ले लिया, अब जान लिया कि मतलब लोगों की क्या इमेज है। एंड आप अगर किसी मतलब आपके घर में कोई ओल्ड एज हैं जो कि कार्स के बारे में थोड़ा भी नॉलेज रखते हैं, अगर उनसे बोलेंगे कि भाई मैं tata की कार ख़रीदने जा रहा हूँ तो एक बार बोल देंगे कि भाई पागल है क्या, मारुति सुजुकी की ले, तेरे को दो साल बाद चार साल बाद अच्छी वैल्यू दे करके जाएगी। लेकिन आज की डेट में ऐसा भाई बिल्कुल नहीं है। tata की जो resale value है उसके प्रोडक्ट की जो क्वालिटी है डे बाय डे बढ़ रही है एंड नो मैटर इस चीज़ में कोई भी डाउट नहीं है। एंड resale value TIAGO की मेरे हिसाब से ठीक ठाक है। एंड आप जितने ज़्यादा दिन तक रखने वाले हैं, एंड मैं एक चीज़ में तो श्योर हूँ कि tata की जो resale value है बढ़ने ही वाली है, क्योंकि शेयर मार्केट में भी जो शेयर वगैरह हैं एंड कंपनी की जो डिमांड है वो डे बाय डे बढ़ रही है। जिस तरीके की गाड़ियाँ tata लॉन्च कर रही है, रिसेंटली tata ने जगुआर से भी टाई अप किया है एंड जो रेंज रोवर के प्लेटफॉर्म पर गाड़ियाँ बना रही है, जो क्वालिटी इतने कम दामों में tata दे रही है भाई, बढ़ने वाली तो बात है, लेकिन उतनी नहीं है अभी tata की resale value जितनी कि मारुति सुजुकी की है। एंड वो क्यों है, due to the higher service quality and आपको मारुति सुजुकी की ओल्ड इमेज जो बनी हुई है तो भाई उसे बदलना काफ़ी ज़्यादा मुश्किल है। लेकिन tata ये कोशिश डे बाय डे लगातार कर रहा है, इसमें कोई शक वाली बात नहीं है। बाकी एक चीज़ मैं आपको बता देता हूँ कि हर गाड़ी की resale value हर एक एरिया में अलग-अलग होती है एंड आपको जानना है कि आपके एरिया में आपकी गाड़ी की resale value क्या है। अभी ऐसा तो है नहीं कि भाई हरियाणा में resale value ज़्यादा है तो आप अपनी केरला की कार को हरियाणा में ले जा कर के बेचेंगे, तब तो हो गया आपका आरटीओ चार्जेस एंड दुनिया धंधोर बहुत सारा। बाकी आपकी जो कार है वो आप ही के एरिया में अच्छी resale value दे के जाएगी या नहीं जाएगी, इस चीज़ को पता करने का एक सीधा सा तरीका है कि आप रोड पर निकलें, थोड़ा सा ऑब्जर्वेशन करें, आप देखें आप जो भी गाड़ी लेना चाहते हैं रोड पर कितनी चल रही है, क्या उसकी डिमांड है, लोग बाग क्या उसे एक्चुअल में ख़रीद रहे हैं, कौन सी गाड़ी आपके एरिया में ज़्यादा चल रही है। तो जो भी गाड़ी आपके एरिया में ज़्यादा चल रही होगी वो भाई आपको हायर resale value दे करके जाएगी, क्योंकि लोग बाग उसके बारे में समझ रहे हैं। एंड TIAGO एंड tata की कोई भी गाड़ी ले लो भाई, सेफ्टी के नाम पे इतनी ज़्यादा पॉपुलर हो चुकी हैं कि अब इनकी resale value गिरना थोड़ा सा मुश्किल है, जब जब तक कि tata इनकी जो प्राइस है काफ़ी ज़्यादा ना बढ़ाए। एंड अगर इस चीज़ को अगर tata ने थोड़े दिन और मेंटेन कर लिया तो इसकी resale value काफ़ी ज़्यादा अच्छी होने वाली है, अगर इसी क्वालिटी के साथ tata प्रोडक्ट देता रहा। बाकी इतना ही था इस वाली वीडियो में। अगर आपको जो जानकारी पसंद आई हो तो आप वीडियो को लाइक करिएगा। मिलता हूँ आपसे अगली वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार, धन्यवाद, जय हिंद।